व्हाट्सअप व्यूअर्स, स्वागत है आपकी और हमारी इस प्यारी सी नई चैनल Cinephiles स्टॉप में, जहां आपको सुनने को मिलेगी बेहतरीन वेब सीरीज़ और मूवीज़ के रिव्यू के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी रुकावट के। बने रहिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक।
तो कहानी की शुरुआत 1881 के Bengal presidency में होता है, जहां एक छोटी बच्ची जिसका नाम बुलबुल है, उसकी शादी एक आदमी से होता है, जिसका नाम इंद्रनील ठाकुर है। इंद्रनील एक ज़मींदार है और उसका दो भाई है। मोहिंदर इंद्रनील का जुड़वा भाई है और वो मेंटली चैलेंज्ड है। वही दूसरा भाई का नाम सत्य है, जो बुलबुल की उम्र का है। बाद में सत्य और बुलबुल की गहरी दोस्ती हो जाती है, क्योंकि दोनों सेम एज के हैं। इसके बाद कहानी शिफ्ट होकर 20 साल बाद की दिखाती है, जहां सत्य लंदन से अपनी पढ़ाई पूरी कर घर वापस आ गया है। उसी रात घर लौटे वक्त सत्य के ड्राइवर उसे गांव में एक चुड़ैल के बारे में सुनाता है। रात को सत्य हवेली पहुंचता है और दूसरे दिन सुबह वो बुलबुल से मिलने जाता है। यहाँ हम व्यूअर्स देख सकते हैं कि बुलबुल सत्य के ड्राइवर से बात कर रही है। ड्राइवर के दूसरी शादी करने पर बुलबुल उसे ये सलाह दे रही है कि दूसरी बीवी रखने से उसकी पहली बीवी का कोई अपमान ना हो। इसके बाद हम व्यूअर्स ये देख सकते हैं कि सत्य और बुलबुल विनोदिनी के पास जाती है, जो कि महेंद्र की पत्नी है, जो अपने पति के मारने के बाद आश्रम में दूसरे औरत के साथ रह रही थी। विनोदिनी सत्य से कहती है कि मोहिंदर को एक चुड़ैल ने मारा है, क्योंकि विनोदिनी ने अपने कमरे में खून से लिपटे उल्टे पैरों के निशान देखे थे। सत्य शिकार पे जाने से पहले बुलबुल को डॉक्टर सुदीप नाम के एक आदमी के साथ देखता है। इसके बाद हम व्यूअर्स ये देख सकते हैं कि सत्य गांव वालों के साथ मिलकर शिकार पे जाते हैं, जहां मास्टर दिनकर भी शामिल थे, जिसके बारे में डॉक्टर सुदीप बुलबुल से वार्तालाप करते हुए कहता है कि मास्टर दिनकर कैसे अपनी बीवी को मारती और सताती है। शिकार के दौरान मास्टर सत्य और गांव वालों से अलग हो जाता है और मास्टर पर एक औरत अटैक कर उसे मार देती है। मास्टर की चीखने की आवाज़ सुनकर सुदीप दौड़ते हुए मास्टर को ढूंढने जाता है। उसी बीच सत्य का सामना सुदीप से होता है। कुछ समय बाद सत्य और गांव वालों को मास्टर की डेड बॉडी पेड़ पर टांगी मिलती है। अगली सुबह हम व्यूअर्स देखते हैं कि सत्य विनोदिनी को वापस हवेली ले आती है। इसके बाद हमें व्यूअर्स फ्लैशबैक में ये दिखाया गया है कि बुलबुल से विनोदिनी जलती है, क्योंकि बुलबुल विनोदिनी से उम्र में छोटी होते हुए भी घर की बड़ी ठाकुराई है। हमें ये भी पता चलता है कि विनोदिनी सत्य और बुलबुल के रिश्ते को लेकर इंद्रनील की कान भरा करती थी। फिर एक दिन इंद्रनील सत्य और बुलबुल को कमरे में अकेला देख लेता है। So sensing the bond between Satya and Bulbul, Indranil feels jealous. फिर इंद्रनील सत्य और बुलबुल को कमरे में बुलाकर सत्य से कहता है कि वो उसे पढ़ने के लिए लंदन भेजना चाहता है। इसे सत्य खुश हो जाता है, लेकिन इंद्रनील का ये डिसीजन बुलबुल को बिल्कुल पसंद नहीं आता है।
इंद्रनील फिर सत्य के साथ कलकत्ता जाता है और वो वहीं से सत्य को लंदन भेज देता है। कुछ दिन बाद इंद्रनील अपने हवेली लौटता है और बुलबुल से कहती है कि उसने सत्य को कलकत्ता से ही लंदन भेज दिया। बुलबुल इस बात से बहुत दुखी होता है और वो अपनी और सत्य की कहानियों वाली डायरी जला देती है। बाद में जब इंद्रनील बुलबुल के कमरे में आता है तो उसे फायर प्लेस में बुलबुल की डायरी के कुछ पन्ने मिलता है, जिस पर सत्य और बुलबुल का नाम लिखा हुआ होता है। गुस्से से बेकाबू इंद्रनील एक लोहे की रॉड लेकर बाथरूम जाता है, जहां बुलबुल नहा रही थी। वहां इंद्रनील बुलबुल के पैर में रॉड मारकर उसके पैर डैमेज कर देता है। इसके बाद हमें व्यूअर्स ये दिखाया गया है कि डॉक्टर सुदीप को बुलबुल के पैरों के ट्रीटमेंट के लिए बुलाया गया है। डॉक्टर सुदीप के पूछने पर उसे बताया जाता है कि स्टेयर्स से गिरकर बुलबुल की पैर टूट गया है। डॉक्टर सुदीप इंद्रनील को बोलता है कि बुलबुल के पैरों को ठीक होने में लगभग एक साल का टाइम लगेगा। ये सुनकर इंद्रनील ये कहकर हवेली छोड़ देता है कि वो पैसा भेजता रहेगा और उसके लिए यहाँ कुछ नहीं बचा। बुलबुल अपनी पेन से रिकवर हो रही थी कि एक रात मोहिंदर बुलबुल के कमरे में घुसकर उसे फिजिकली मॉलेस्ट करती है, जिससे बुलबुल की भी मौत हो जाती है। बुलबुल की मौत को देखकर मोहिंदर डर कर वहाँ से भाग जाता है, लेकिन थ्रू डिवाइन इंटरवेंशन बुलबुल की पुनर्जन्म होती है। सीन अब फिर से रियल टाइम में शिफ्ट होकर बुलबुल को दिखाती है, जो कि मोहिंदर के बरसी में आई हुई है। वहाँ बुलबुल को एक लड़का मिलता है जो कि सत्य के ड्राइवर के पहले बीवी का बेटा है। वहाँ से बुलबुल को पता लगता है कि ड्राइवर अपनी दूसरी बीवी के कहने पर अपनी पहली बीवी को घर से निकाल देता है, जो कि बाद में आत्महत्या करती है। इस दौरान सत्य को घर में दिखाता है, जिसके पास कोटवाल आया हुआ होता है और कोटवाल सत्य को गांव में हुए एक खून के बारे में बोलता है। कोटवाल और सत्य लाश के पास पहुंचता है और वहाँ कोटवाल सत्य से कहता है कि एक छोटी सी बच्ची विटनेस है, जिसके हिसाब से उस आदमी को काली माँ ने मारा है। कोटवाल कहता है कि सुदीप उस बच्चे की ट्रीटमेंट कर रही है, जो कि इस वक्त ट्रॉमा में है। इसे सत्य सोच में पड़ जाता है क्योंकि हर एक मर्डर के साथ सुदीप किसी न किसी तरह कनेक्टेड है और सत्य को सुदीप से पर्सनली भी प्रॉब्लम थी। सत्य कोटवाल के साथ सुदीप को अरेस्ट करने जाता है। सत्य बंदूक की नोक पर सुदीप को अरेस्ट कर उसे ले जाता है, लेकिन रास्ते में सत्य का कैरेज रुक जाता है। कैरेज से उतर कर सत्य अपने ड्राइवर को मारा हुआ पाता है, जिसके पहली बीवी ने आत्महत्या कर ली थी। सत्य को पहली बार वो चुड़ैल दिखती है। सत्य चुड़ैल पर फायर करती है, पर वो रात के अंधेरे में गायब हो जाती है। सत्य सुदीप को ये कहकर छोड़ देता है कि उसने अब चुड़ैल को देख लिया है, जिससे व्यूअर्स हम ये पता चलता है कि Sudeep is not the killer.
ये कहकर बाद सत्य चुड़ैल को पकड़ने दौड़ पड़ता है। इसके बाद वो चुड़ैल सुदीप के सामने आता है, जो कि और कोई नहीं बल्कि बुलबुल ही है और उसकी आकृति देवी माँ जैसी दिखाई देती है। यहाँ हमें व्यूअर्स बुलबुल का पैर उल्टा दिखाई देता है और बुलबुल को सत्य के बंदूक की गोली से चोट लगी हुई होती है। यहाँ हमें व्यूअर्स ये दिखाया जाता है कि सुदीप सत्य को जंगल में ढूँढने जाता है to stop him from killing Bulbul. लेकिन सत्य सुदीप की एक भी नहीं सुनता है और जंगल में आग लगा देता है। जंगल में चारों तरफ़ आग लगा हुआ होता है। सुदीप बुलबुल को ढूंढ रहा होता है। बुलबुल जो सत्य की गोली से घायल हो गई थी, अब पेड़ पर सहारे लेकर बैठ जाता है। सुदीप जब जंगल में बारी ठोकराई कर चिल्लाता है, तब सुदीप का आवाज़ सुनकर सत्य को फाइनली रियलाइज़ होता है कि वो चुड़ैल नहीं बल्कि बुलबुल है। सत्य टूट जाता है और ज़मीन में घुटने टेक देता है और अपने बचपन के दिनों को याद करता है। दूसरी तरफ़ बुलबुल जो कि घायल आग से घिरी पैर पर बैठी हुई होता है, आग से जलकर मर जाती है। कहानी अब एक साल बाद शिफ्ट होता है और हमें इंद्रनील दिखाई देता है, जो कि सत्य के चिट्ठी मिलने पर वापस आया है।
सत्य हवेली छोड़ देता है और चिट्ठी में ये लिखता है कि उस हवेली के तीनों भाइयों ने मिलकर एक औरत को मार डाला है। उस रात जब इंद्रनील अपने कमरे में सो रहा होता है तो उसे बुलबुल की आवाज़ सुनाई पड़ता है और जब वो उठकर देखता है तो उसे बुलबुल की स्पिरिट दिखाई देता है और बुलबुल इंद्रनील को एक फॉरबिडिंग स्माइल देती है। मूवी यहाँ पर ख़त्म हो जाती है। तो थैंक यू दोस्तों।